अगर आपको सॉफ्ट जालीदार ढोकले खाने हैं वो भी घर के बेसन से बना के, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही कम समय में बहुत ही जालीदार सॉफ्ट स्पंजी आप ढोकले बना सकते हैं, वो भी पूरे मेज़रमेंट के साथ मैं आपको बताने वाली हूँ। एक एक चीज़ का मेज़र बहुत अच्छे से बताऊँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है बेसन, तो 250 ग्राम मैंने बेसन लिया हुआ है। वेट से देखेंगे 250 ग्राम बेसन है यह। सारा का सारा बेसन हम इस बाउल में डाल देंगे। याद रहे पूरा डालना है, 250 ग्राम बेसन है। अब यहाँ पे मैंने ले ली चीनी, तो अब हम डालेंगे यहाँ पे चीनी। तो यहाँ पे मैं डालूंगी तक लगभग 5 चम्मच हम चीनी डालेंगे। तो 2 चम्मच मैंने डाल दिया, 3 चम्मच, 4 चम्मच और 1 चम्मच डालेंगे, 5 चम्मच। टोटल 5 चम्मच हम चीनी डालेंगे 250 ग्राम बेसन में। अब मैं डालूंगी नमक, तो यहाँ पे हाफ चम्मच हम नमक डालेंगे। आप एक ही चम्मच का मेज़र कर लीजिएगा, उसी हिसाब से आप डालिएगा। अब यहाँ पे मैं एक चौथाई चम्मच लगभग डालूंगी नींबू सत, इसे हम साइट्रिक एसिड भी बोलते हैं। अब हम डालेंगे तेल, ऑयल होता है ना वो मैं डाल रही हूँ। तो लगभग 7 चम्मच हम यहाँ पे तेल डालेंगे। ये देखिए 3 4 5 6 और 1 चम्मच डालेंगे, 7 चम्मच। टोटल 7 चम्मच हमें तेल डालना है। अब यहाँ पे देखिए मैंने पानी लिया हुआ है, तो मैंने हाफ गिलास से ज़्यादा पानी लिया हुआ, आप देख सकते हैं, और 1 गिलास से थोड़ा सा कम पानी लेना हमें। अब पानी को हम इस तरह से डालेंगे। अभी मैं आधा पानी डाल रही हूँ, इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। बेसन को थोड़ा सा मिला लेंगे अच्छे से, और जो बाकी बचा पानी था वो भी मैं डाल दूँगी। तो पानी का मेज़र भी आपको इतना ही लेना है, इससे ज़्यादा पानी की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। मैंने पहले भी बोला था, पूरा मेज़र के साथ मैं आपको बता रही हूँ, इसी मेज़र से आप बनाइएगा, आपके ढोकले बहुत ही परफेक्ट जालीदार स्पंजी बनेंगे। मार्केट में जो ढोकले आते हैं ना उसको भी फील करते हैं, इतनी स्पंजी बनते हैं, सॉफ्ट। तो ये देखिए इस तरह से मिक्स मैं करते जा रही हूँ। तो 5 से 6 मिनट के लिए इसी तरह से हम इसे चलाते जाएंगे। और चलाते चलाते अब देखिए इसमें बिल्कुल भी कोई गुठले नहीं है, बिल्कुल कोई लम्स नहीं है। परफेक्ट हमारा जो बेसन का घोल है वो बनके तैयार हो चुका है।
हिलाओ थोड़ा हिलाओ हिला के दिखा।
ये देखिए ढोकले के लिए, ये देखिए
हाँ चम्मच दिखा, पीछे से चम्मच दिखा, देखा चम्मच में कितना पतला लगा हुआ है।
चम्मच से देखिए इस तरह से हम करेंगे। ये देखिए इतना आपको बेसन का घोल इस तरह का पतला रखना है। अब इसमें हम डाल देंगे खाने वाला सोडा, जिसे बेकिंग सोडा बोलता है ना, तो एक चौथाई चम्मच हम खाने वाला सोडा डाल देंगे। सोडे को भी अच्छी से हम मिक्स कर लेंगे और एक ही डायरेक्शन में इस तरह से हमें चलाना है। तो लगभग हम इसे 1 मिनट के लिए इसी तरह से चलाते जाएंगे जब तक कि बेसन हमारा फूल ना जाए। हल्के हाथों से हमें इसे चलाना है।
चलाते चलाते आप देखिएगा कि बेसन काफ़ी फूल जाता है, फूल के यह डबल हो जाएगा। यूँ कहें डबल से थोड़ा से ज़्यादा ही हो जाता है। ये देखिए कितना ज़्यादा बेसन का जो घोल है ना, कितना डबल हो चुका है। आपको देख के समझ में आ रहा होगा। तो ये सब हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया इडली का जो सांचा होता है ना, उसी का मैंने एक प्लेट ले लिया है। इसी तरह से हम क्या करेंगे ना, पहले इसमें ऑयल ग्रीस कर लेंगे। इडली के सांचे में मैं इसे बना रही हूँ, इडली का जो मोल्ड होता है। तो पहले मैंने अच्छे से इसमें ऑयल ग्रीस कर लिया ताकि यह चिपके ना, और थोड़ा थोड़ा करके बेटर जो है इसमें ढोकले का वो मैं डाल दूँगी। और इसी तरह से जितने भी प्लेट है ना इडली के सांचे के मोल्ड के, तो मैं उस सभी में ये ढोकले का जो घोल है वो डाल दूँगी। तो इसी से देखिए मैंने इसे रेडी कर लिया है। इसी तरह से बाकी प्लेट्स को भी मैं इसी तरह से डाल दूँगी। अब देखिए यहाँ पे मैंने इडली का सांचा का जो कंटेनर होता है ना, उसमें मैंने पानी डाल के गर्म कर लिया पहले से ही। गैस के पास मैं आ चुकी हूँ और सभी प्लेट्स इसमें हम रख देंगे। ये देखिए तीन प्लेट्स थी इसमें, तीनों मैंने अच्छे से इसमें डाल दिया था घोल को और इस तरह से मैंने इसके ऊपर रख दिया है। अब इसके कैप को, ढक्कन को हम इस तरह से लगा देंगे अच्छे से ताकि इसके जो भाप है वो निकले ना। अब लगभग इसे मैं बीस मिनट के लिए इसी तरह से पकने के लिए छोड़ दूँगी। मीडियम लो फ्लेम में रखते हुए सब में पकाना है। जब तक ढोकले हमारे बन रहे हैं तब तक हम तड़का रेडी करेंगे, जिसके लिए देखिए मैंने एक चम्मच तेल ले लिया है और हाफ चम्मच मैंने यहाँ पे मस्टर्ड सीड डाली है, राई। और अब हम क्या करेंगे ना, इसमें डाल देंगे देखिए थोड़ी सी मैंने यहाँ पे मीठा नीम पत्ता होता है ना, वो मैंने डाला है, मीठा नीम कड़ी जो होती है। और साथ में मैं डाल दूँगी थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च, ये अपने अनुसार आप थोड़ा कम बेसी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग पाँच से छः हरी मिर्च ली थी और लगभग तीन से चार चम्मच मैंने यहाँ पे कड़ी पत्ते लिए थे। इन सबको इस तरह से अच्छी से चम्मच से हम मिलाते हुए फ्राई कर लेंगे। मिर्च हमारी फ्राई हो रही है। मैंने एक मिनट के लिए गैस की फ्लेम को बंद कर दिया था ताकि ये जले नहीं। अब लो फ्लेम में रखते हुए मैं फ्राई कर रही हूँ। और अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा इसमें पानी डाल दूँगी तड़का लगने के लिए। पानी डालना ज़रूरी होता है इसमें। तो लगभग एक कप हम पानी डाल देंगे और साथ में मैं चीनी डाल दूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच चीनी डाली है।
और हाफ चम्मच डालेंगे चीनी। देखिए, आप मीठा थोड़ा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा मीठा और बढ़ा सकते हैं चीनी, यहाँ पे लगभग दो चम्मच चीनी डाल सकते हैं। और छोटी चम्मच से, एकदम सी छोटी चम्मच मैंने ली हुई है, इसमें से मैं डाल दूँगी एक चौथाई चम्मच लगभग हम नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक मत डालिएगा, एक चौथाई चम्मच काफ़ी है। अब इसे थोड़ा सा उबलने के लिए हम छोड़ देंगे। अब इससे से देखिए हमारे जो ढोकले हैं ना वो बन के तैयार हो चुके हैं, काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं, ट्वेंटी मिनट्स हो गए थे। उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। अब इसे एक एक करके हम प्लेट में निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं इसकी जाली देखिए, आपको मैं सामने से दिखा रही हूँ, जाली नज़र आ रही है कोई, बहुत ही जालीदार सॉफ्ट स्पंजी ढोकले बन के तैयार हो चुके हैं। तो सभी ढोकले को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब हमने जो इसका जो तड़का बना के रखा था ना, ये तड़का इसमें हम डाल देंगे। खाने में बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, बहुत ही सॉफ्ट जालीदार बन के तैयार होते हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके ढोकले सॉफ्ट नहीं बनते, जालीदार नहीं बनते, तो यह वीडियो को आप ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप, अब आगे से आपके जो ढोकले बनेंगे ना वो बिल्कुल सॉफ्ट जालीदार स्पंजी बनने वाले हैं, मैं गारंटी से बोल सकती हूँ। इसी मेज़रमेंट को आप ट्राई कीजिएगा और ढोकले को आप बनाइएगा। और फिर कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर कुछ प्रॉब्लम हो तो मैं आपको सभी के सॉल्यूशन बताऊंगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।